Hello everyone, welcome back to my channel और आप देख रहे हैं Divine Tarot 44। आज की वीडियो में हम Libra यानी कि तुला राशि वालों के लिए रीडिंग करेंगे। जैसा कि फ्रेंड्स आप जानते हैं कि इस साल का पहला सूर्य ग्रहण 20 अप्रैल को लगने वाला है, तो देखेंगे लिब्रन कि इस सूर्य ग्रहण का आपकी Love life, आपके career, आपकी हेल्थ और आपकी फैमिली लाइफ पर क्या असर पड़ने वाला है। तो libra rashi ये एक जनरल प्रेडिक्शन होगी, जितनी आपके साथ मैच करती है उतनी रखिए, बाकी जाने दीजिए। तो चलिए लिब्रन आपकी रीडिंग स्टार्ट करते हैं। libra rashi, यहाँ पे हमने कार्ड निकाले हैं आपकी हेल्थ, आपके career, आपकी Love life और आपकी फैमिली लाइफ को लेकर। हम एक एक कार्ड को एक्सप्लेन करेंगे। सबसे पहले यहाँ हम एक्सप्लेन करने जा रहे हैं आपकी हेल्थ के ऊपर क्या असर पड़ने वाला है। तो आपकी हेल्थ अच्छी रहेगी, बट यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि आप ओवर बर्डन, बर्डन कर रहे हैं। आप अपनी फैमिली लाइफ को, अपने career को, इनमें आप काफ़ी हैट्रिक हो रहे हैं। इसमें आपको बैलेंस लाने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अगर आप ज़रूरत से ज़्यादा काम करेंगे और अपनी हेल्थ को इग्नोर करेंगे तो इसका पूरा असर आपकी हेल्थ के ऊपर पड़ेगा। बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि कुछ टाइम आप अपने लिए भी निकालें। और अगर आपको पहले से कोई हेल्थ इशू है तो उस पर स्टेप लेने की आपको ज़रूरत है। और आपका ये कार्ड ये भी कहता है कि आपके पहले के जो हेल्थ इशू थे उनमें आप पॉजिटिव, अ, चेंज देखेंगे, काफ़ी हद तक आपको उसमें रिलीफ मिल सकता है, बट तब जब आप फोकस करते हैं तब आपको थोड़ी एक्सरसाइज करनी चाहिए, थोड़ा सा अपने डाइट चार्ट को कंट्रोल करना चाहिए। अनहेल्दी फूड आप मत लीजिए, अदरवाइज आपको काफ़ी प्रॉब्लम हो सकती है। आपके कार्ड कहते हैं कि यहाँ पे आप कुछ चीज़ें बैलेंस नहीं कर पा रहे हैं जिसका असर आपकी हेल्थ के ऊपर पड़ सकता है। अगर आपका रूटीन बहुत ज़्यादा हेक्टिक है, बहुत ज़्यादा आप अपने काम को ज़्यादा इम्पोर्टेंस दे रहे हैं और बिल्कुल भी आप अपने घर की तरफ, अपने, अपने रिलैक्सेशन की तरफ भी ध्यान नहीं दे रहे हैं, तो इसका सीधा सा असर जो है आपके हेल्थ के ऊपर पड़ सकता है। बहुत ज़्यादा मेजर इशू तो यहाँ पे नहीं है, बट हाँ, अगर आप अपनी हेल्थ को इग्नोर कर रहे हैं अपने काम के पीछे तो आपको लेने के देने पड़ सकते हैं। अब देखते हैं लिब्रन की आपका career कैसा रहने वाला है, उसके ऊपर इस सूर्य ग्रहण का क्या असर पड़ेगा। लिब्रन, आपके career के लिए भी आप अपनी प्रॉब्लम से फाइट करते हुए नजर आ रहे हैं। आपके वर्क प्लेस में कोई प्रॉब्लम हो सकती है। ये हो सकता है कि आपके काम को अप्रिशिएट ना किया जा रहा हो या आपके ऊपर बहुत ज़्यादा बर्डन नजर आ रहा है। अगर ज़्यादा बर्डन है तो आपको, अ, अपने ऑफिस में अपने बॉस के साथ में बात करनी चाहिए, आपको किसी की हेल्प लेनी चाहिए। अगर आपका बिजनेस है उसमें भी यही चीज़ नज़र आ रही है कि आप चीज़ों को बैलेंस कर रहे हैं, चीज़ों को ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं।
अगर आप जॉब में हैं तो ये भी हो सकता है कि आपको कोई ऐसा प्रोजेक्ट मिला हो जिसमें आपको एक टीम में काम करना पड़ रहा हो और उसमें कहीं एडजस्टमेंट की कमी मुझे नजर आ रही है। आप में से कुछ लोग अपनी जॉब को, बिजनेस को चेंज करने के बारे में भी सोच सकते हैं, क्योंकि उन्हें इस काम में बहुत ज़्यादा बर्डन महसूस हो रहा है और जितना प्रॉफिट, जितनी एक पॉजिटिव एनर्जी उनको चाहिए थी वो नहीं मिल रही है और जो प्रॉफिट वो एक्सपेक्ट कर रहे थे वो भी उनको नहीं मिल रहा है। तो मेहनत बहुत करते हुए नजर लिब्रन आप आ रहे हो, लेकिन कहीं ना कहीं एक एडजस्टमेंट की आपके काम में कमी लग रही है। ज़रूरत से ज़्यादा मेहनत, बट वो मेहनत जो है वो आपकी असर ही नहीं कर रही है, उसमें आपको काफ़ी परेशानी आ रही है। तो आपको चीज़ों को बैलेंस करना चाहिए। जैसे कि आपकी हेल्थ के लिए भी यही कार्ड आया था कि आप एक ओवर बर्डन से गुजर रहे हैं और आप अपनी हेल्थ को भी इग्नोर कर रहे हैं, तो ऐसा नहीं करना है आपको। जरा कूल माइंड होके थोड़ा सा एनालाइज कीजिए जो भी कंडीशन है, जो भी परिस्थितियां आपकी चल रही हैं। थोड़ा सा प्रॉब्लम तो मुझे नज़र आ रहा है यहाँ पे, खर्चा ज़्यादा आमदनी कम, ज़रूरत से ज़्यादा खर्चा भी कितनी बार आपको परेशानी में डाल देता है। तो कहते हैं ना, हर चीज़ एक बजट में और बैलेंस में रहनी चाहिए। तो डेफिनेटली कुछ चेंज तो मुझे नज़र यहाँ पे आ ही रहा है। हो सकता है कुछ लोग जॉब चेंज करें या कुछ लोग बिजनेस चेंज करें या कुछ लोग अपने काम के पैटर्न को सुधारने की कोशिश करें। तो आप अपने काम के पैटर्न को लिब्रन सुधारने की कोशिश कीजिए, आपको डेफिनेटली इसमें रिलीफ मिलेगा। अब देखते हैं आपकी Love life कैसी रहने वाली है। लिब्रन, आपकी Love life को लेकर भी आप मुझे कंफ्यूजन की कंडीशन में नजर आ रहे हैं। आप जिस पार्टनर के साथ में, अगर आप नया नया किसी की तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं और मुझे यहाँ थोड़ी सी चीटिंग की फीलिंग आ रही है, वो रिलेशनशिप आपके लिए बेहतर नहीं हो सकता है, या आपके अपने पार्टनर के साथ में बहुत ज़बरदस्त कुछ मुद्दों पर बहस हो रही है और चाहते हैं आप कि ये सब चीज़ें जो आपकी Love life है वो अच्छी हो, सही हो। आप में से कुछ लोग चाहते हैं कि उनके पार्टनर उनको कमिटमेंट दें और आपका रिश्ता जो है वो खूबसूरती के साथ आगे बढ़े, बट परिस्थितियां इसकी इजाज़त नहीं देती। आप बहुत डिफ़िकल्ट चॉइस में मुझे नज़र आ रहे हैं। एक मेंटल कॉन्फ्लिक्ट जिस तरह से कहा जाए कि हाँ और ना दोनों ही नहीं कर पा रहे हैं आप। पूरी तरह से आप खुद को फंसा हुआ महसूस कर रहे हैं, लेकिन आपको इस चीज़ से बाहर आना ही पड़ेगा। आप अगर आप इस चीज़ से बाहर आएंगे तो ही आप आगे जाएंगे और चीज़ें बेहतर होंगी जब आप इनके लिए स्टेप उठाएंगे। कभी-कभी बहुत ज़्यादा हम किसी को इजाज़त दे देते हैं कि वो कुछ भी कर जाए, बस हमें सिर्फ झेलना है, झेलना है। ऐसा नहीं होता। ज़रूरत से ज़्यादा झेलिए मत। अगर चीज़ें गलत हैं तो उन पर विचार कीजिए और अगर ज़रूरत से ज़्यादा कोई रिश्ता आपका ख़राब है तो उससे एक कदम पीछे हटाना ही बेहतर होगा।
अपने लिए आवाज़ उठाइए। अगर आप ऐसा करते हैं तो डेफिनेटली आपके रिलेशनशिप में चेंज आएगा। और मुझे ऐसा लग भी रहा है कि आप में से बहुत सारे लोग जो हैं वो विचार करेंगे कि हाँ, कुछ फैसले लेने के ऊपर कि हाँ अब हमें फैसला लेना चाहिए कि इस रिश्ते में हम रहें या ना रहें, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा मुझे यहाँ पे कुछ लोग तो कुछ लोगों का काफ़ी सीरियस मैटर भी हो सकता है रिलेशनशिप को लेके। लिब्रन सेपरेशन मोड में हो सकते हैं, चीज़ें वर्क नहीं कर रही हैं, या कोई ऐसा बंदा है जो चीट कर रहा है बहुत बुरी तरीके से आपको, आप उस रिलेशनशिप में हैं बट उतना जो एक कंफर्ट जोन है उससे बिल्कुल बाहर हैं आप, बिल्कुल ज़्यादा बाहर हैं। तो चीज़ों को बैलेंस आपको करना ही पड़ेगा। बहुत अच्छे से सोच विचार करिए तो आप ज़रूर आगे बढ़ेंगे। एक्शन लेते हुए मुझे आप नज़र आ रहे हैं, एक्शन आप ज़रूर लेंगे। और अगर कोई पैसे का मुद्दा है तो प्यार को थोड़ा सा पैसे से अलग करके देखिए, तभी आप उसमें कंफर्टेबल हो पाएंगे। तो अब देखते हैं कि ऑल ओवर आपकी फैमिली लाइफ, आपकी सोशल लाइफ कैसी रहने वाली है। लिब्रन फैमिली लाइफ और सोशल लाइफ में काफ़ी हद तक रिलीफ महसूस हो रहा है, चेंज हो रहा है। आप किसी गैदरिंग में शामिल हो सकते हैं, कोई फैमिली फंक्शन हो सकता है, कोई पूजा आपके घर में हो सकती है या आपके परिवार में कहीं हो सकती है, जिसमें शामिल होकर डेफिनेटली आपको खुशी महसूस होगी। मुझे काफ़ी हद तक यहाँ पे एक फैमिली फंक्शन नज़र आ रहा है, आप खुश हो सकते हैं उसमें। बट जो आपकी सिचुएशन बनी हुई है आपके हेल्थ को लेके, आपके career और आपकी Love life को लेके, उसकी वजह से आप पूरी तरीके से खुश भी नहीं हैं। कहीं ना कहीं आपको रुकावट महसूस हो रही है कुछ मुद्दों पर। डेफिनेटली लिब्रन आप अड़े हुए हैं और ये इतना में ज़्यादा बड़ा इशू मुझे नहीं नज़र आ रहा है। आप अपनी सोच को थोड़ा सा बदलिए, क्योंकि लिब्रन का एक नेचर होता है कि हर चीज़ उन्हें कंप्लीट चाहिए होती है, अपने हिसाब से चाहिए होती है। अगर उसमें जरा भी किसी तरीके का उनके मन मुताबिक नहीं होता तो वो परेशान होते हैं। तो किसी डिफ़िकल्ट चॉइस में इस टाइम पे मुझे आप फंसे हुए नज़र आ रहे हैं लिब्रन, तो आपको बहुत अच्छे से सोच विचार करके उससे बाहर आना चाहिए। अगर आप स्टेप उठा पाए तो काफ़ी अच्छा रहेगा आपके लिए। जो पल खुशी के मिल जाते हैं उन्हें ले लेना चाहिए। कुछ मुद्दे ऐसे होते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप ही हर जगह पे सही हों, आपके मन मुताबिक ही हर चीज़ हो, ऐसा नहीं होता है। तो कुछ चीज़ों में हमें एडजस्ट भी करना पड़ता है। तो एक ऑल ओवर देखते हैं आपका कैसा रहेगा, आपका हेल्थ, career और सब चीज़ें उसमें आ जाएंगी। एक ऑल ओवर एनर्जी आपके, आपके लिए निकालते हैं।
लिब्रन आपकी ऑल ओवर एनर्जी के लिए आया है ten of wands. Of course देख लीजिए आपके ऊपर बर्डन ज़रूरत से ज़्यादा है, चाहे वो career हो, आपकी फैमिली लाइफ हो, बहुत सारी चीज़ें मुझे ऐसा लग रहा है कि आप मल्टीटास्किंग कर रहे हैं, एक साथ बहुत सारी चीज़ों को आप एडजस्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। तो इससे आपको बचना है। चीज़ों को एनालाइज कीजिए। अगर किसी की हेल्प की ज़रूरत है आपके काम में, आपकी फैमिली लाइफ में, तो आप किसी की हेल्प भी लीजिए। और ज़रूरत से ज़्यादा जिम्मेदारियों को, ज़रूरत से ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी को अपने ऊपर मत ओढ़िए, वरना परेशानी में पड़ जाएंगे। एक नई शुरुआत आप कर सकते हैं। अपनी कंडीशन को, अपनी परिस्थितियों को एनालाइज कीजिए और उसके बाद स्टेप उठाइए, सब कुछ बहुत अच्छा हो जाएगा। तो लिब्रन, ये एक छोटी सी रीडिंग थी आपके लिए। आई होप आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक भी कीजिए और अगर कोई क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में आप बोल सकते हैं। personal reading के लिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेकिन personal reading जो है फ्रेंड्स वो पेड होगी। तो चलिए लिब्रन, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए take care, thank you so much.